Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि Uttarakhand BSc Nursing की सेकंड राउंड की काउंसलिंग के बारे में रहने वाला है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ BSc Nursing कोर्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, बाकी बीएससी पैरामेडिकल, एएनएम और जीएनएम के बारे में हम लोग अलग अलग वीडियोस में डिस्कस करेंगे जो कि इसके बाद मैं अपलोड करूंगा। तो देखो, BSc Nursing की काउंसलिंग कल 5 अक्टूबर को ऑलरेडी फर्स्ट राउंड की खत्म हो चुकी है। तो फर्स्ट राउंड का जो एडमिशन प्रोसेस था कल खत्म हो गया एंड उसके बाद सेकंड राउंड कब तक स्टार्ट होगा और लगभग कितनी कट ऑफ जाएगी, फर्स्ट राउंड में कितनी कट ऑफ गई है, उसके बेसिस पर हम एक एनालिसिस करेंगे। और बाकी जो है मतलब किन किन कैंडिडेट्स को पार्टिसिपेट करना चाहिए, किन को नहीं करना चाहिए, तो वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखो सबसे पहली बात यहाँ पर है कि कल पांच अक्टूबर को यहाँ पर फर्स्ट राउंड का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया। तो आप मान सकते हो कि दो तीन दिन लगेंगे सीट मैट्रिक्स वगैरह प्रिपेयर होने में, क्योंकि जिन कैंडिडेट्स ने फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं लिया होगा, मतलब जिन कैंडिडेट्स को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई होगी या गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया होगा लेकिन उन्होंने एडमिशन नहीं लिया होगा, हो सकता है उनके साथ कुछ भी सिचुएशन रही हो कि दूर हो या कुछ भी रहा हो ऐसा, उनको कॉलेज पसंद नहीं हो, तो इस वजह से उन्होंने अगर एडमिशन नहीं लिया तो वो जो सीट्स बचेंगी उनका डेटा यूनिवर्सिटी को भेजा जाएगा, जिसके बेसिस पर यूनिवर्सिटी क्या करेगी, सीट मैट्रिक्स बनाएगी एंड उसके बाद क्या होगा, सेकेंड राउंड आपका स्टार्ट होगा। ठीक है, तो सेकेंड राउंड की काउंसलिंग का नोटिफिकेशन मुझे लगता है कि तीन से चार दिन के अंदर अंदर जो है आ जाना चाहिए। तो तीन से चार दिन का आपको वेट करना होगा, तीन चार दिन में या पांच दिन में जो है आ जाएगा। ठीक है, और उसके बाद मुझे लगता है कि पंद्रह तारीख से पहले पहले आपका सेकेंड राउंड खत्म हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर मतलब जो मेरा अनुमान है उसके अकॉर्डिंग ऐसा होगा कि पंद्रह से पहले पहले सेकेंड राउंड का जो प्रोसेस है वो लगभग कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि भाई सेकंड राउंड में किस तरीके से पार्टिसिपेट करें। तो देखो फर्स्ट राउंड की मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा कि पहले राउंड में हर कैटेगरी के अंदर कितनी कट ऑफ गई है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, जिसके बेसिस पर आपको एक अनुमान लग पाएगा इस चीज का कि भाई सेकंड राउंड में हमको क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता। ठीक है, और यहां पर जिस कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करा है और अगर उसको सीट नहीं मिली तो वो सेकंड राउंड में जरूर पार्टिसिपेट करें, क्योंकि यहां पर सेकंड राउंड में कोई भी अलग से पैसे नहीं लगने वाले, क्योंकि फर्स्ट राउंड में जो आपने फीस दी थी वही फीस अभी सेकंड राउंड में भी आपकी चलेगी। तो सेकंड राउंड में आपको अलग से कुछ भी पे नहीं करना होगा। इस वजह से सेकंड राउंड में जो भी कैंडिडेट फर्स्ट राउंड में सीट जिनको नहीं मिल पाई तो वो जरूर पार्टिसिपेट करें। और दूसरी चीज ये है कि पहले राउंड में जिनको कॉलेज मिल चुका है और उनके अपना उनको अपने मन का कॉलेज नहीं मिला, मतलब वो सेटिस्फाइड नहीं है अगर कंप्लीटली, तो वो लोग भी अपग्रेड करने के लिए इस काउंसलिंग में जरूर पार्टिसिपेट करें। ठीक है, तो अब उसके बाद यहाँ पर जो है सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट करने का बस यही रूल है कि आपको अगर सीट अलॉट हो चुकी है या फिर जो है आ, आपको सीट अलॉट कुछ कोई भी नहीं हुई है, दोनों ही केसेस में आप फ्री ऑफ कॉस्ट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एंड चार्जेस देखो उनके लिए लगेंगे जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करा और सेकंड राउंड में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उनको पंद्रह सौ की रजिस्ट्रेशन फीस देनी होगी और अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसने कहीं एडमिशन ले लिया है, मान लो कि प्राइवेट कॉलेज में सपोज अगर एडमिशन ले लिया, ठीक है, एंड अगर वो वहां से कैंसिल वगैरह करवाना चाहता है, या मतलब उसको प्राइवेट कॉलेज मान लो मिल गया था या कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया था लेकिन उसने वहां पर एडमिशन नहीं लिया, तो उस केस में अगर वो सेकंड राउंड में दोबारा से पार्टिसिपेट करना चाहता है तो वो कर सकता है, लेकिन उसको पंद्रह सौ रुपये दोबारा से देने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर कट ऑफ डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो मेरी पर्सनल हेल्प लेना चाहता है काउंसलिंग में, बहुत सारे कैंडिडेट्स को मैंने गाइड करा है already Uttarakhand BSc nursing, paramedical, ANM, GNM courses के लिए, एंड जो भी उनकी रैंक के अकॉर्डिंग बेस्ट कॉलेज उनको मिल सकता था वो मैंने दिलवाने की कोशिश करी है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स को कॉलेज अलॉट हुआ भी है, आप यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट पर जाकर चेक कर सकते हो। एंड उसके बाद जिन कैंडिडेट्स को अभी मान लो कॉलेज मिल गया लेकिन बहुत अच्छा कॉलेज सपोज नहीं भी मिल पाया, तो वो कैंडिडेट को मैं सेकंड राउंड में अपग्रेड करने के लिए भी हेल्प करूंगा, ठीक है। तो आप में से भी अगर कोई कैंडिडेट इंटरेस्टेड है मेंटरशिप प्रोग्राम में एनरोल करने के लिए तो वो मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर सकता है। टेलीग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। एंड एनरोल करने के जो चार्जेस हैं वो rupees two hundred and ninety seven है। तो अभी ये वीडियो देख लो, कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा कि फर्स्ट राउंड में कितनी गई है, उसके आसपास अगर आपकी रैंक है तो आप जो है इस आ, मतलब ये जो आपका मेंटरशिप प्रोग्राम है इसमें एनरोल कर सकते हो, सो that कि आपको सेकंड राउंड में बेस्ट कॉलेज मिल पाए, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि भाई फर्स्ट राउंड में कट ऑफ जो है वो कितनी गई है। तो कैटेगरी वाइज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम यूआर ओपन की जो कट ऑफ है, ठीक है, जनरल कैटेगरी ओपन कोटा की जो कट ऑफ है उसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो गवर्नमेंट कॉलेज जो मिला है यूआर ओपन से वो टोटल 121 कैंडिडेट्स को मिला है, ठीक है। और इसमें जो कट ऑफ गई है वो 378 रैंक गई है। तो मैं अभी दिखाता हूँ, ये सर्च हो रहा है अभी, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा सर्च होने में टाइम लग रहा है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो कैंडिडेट हैं इनकी रैंक 378 है, इनका नाम है आयशा अंसारी, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे इनको यूआर ओपन से मिला है और कौन सा कॉलेज मिला है, गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत मिला है, जो कि इनकी आखिरी चॉइस थी, ठीक है। तो यूआर ओपन से ये लास्ट कैंडिडेट हैं जिनको ये कॉलेज अलॉट हुआ है, गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुआ है। अब हम बात करेंगे कि यूआर वुमेन में, ठीक है, तो जनरल कैटेगरी और वुमेन कोटा में गवर्नमेंट कॉलेज किसको मिला है लास्ट रैंक, तो वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। I think मेरे को इसको दोबारा से सर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा सा इसको लोड होने में टाइम लगेगा because सारे सर्चेस करने में थोड़ा सा प्रोसेस होने में टाइम लगता है, तो ये धीरे धीरे सर्च कर रहा है अभी, ठीक है। तो टोटल आप देख रहे हो यहाँ पर कैंडिडेट्स के जो नंबर हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, फिफ्टी, फिफ्टी टू, ठीक है, फिफ्टी थ्री, I think लगभग 53 कैंडिडेट्स को यहाँ पर जो है you are women से सीट मिली है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा सर्च और होने देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, I think यही लास्ट रैंक है जिस पर ये मिला है। हाँ ठीक है, 53। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 322 रैंक पर निधि मेहर करके कैंडिडेट हैं जिनको वुमेन कोटा, मतलब जनरल कैटेगरी और वुमेन कोटा से इनको ये कॉलेज मिला है। और कौन सा कॉलेज मिला है? Government nursing college Champawat. तो चंपावत की जो कट ऑफ है वो सबसे कम गई है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि भाई चंपावत को अगर आप फर्स्ट नंबर पे रखोगे तो वो आपको मिलेगा एंड लास्ट नंबर पे रखोगे तो वो नहीं मिलेगा। ठीक है, हमेशा जब भी चॉइस फिलिंग करो बेस्ट टू वर्स्ट करो, बेस्ट कॉलेजेस आपके ऊपर होनी चाहिए लिस्ट में, एंड जो ज़्यादा अच्छे कॉलेज नहीं है वो सबसे लास्ट में होना चाहिए, वो मिलेगा आपको तब भी। ठीक है, तो ये हो गया you are women की बात हो गई। अब इसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी की। ठीक है, तो ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ओबीसी ओपन की बात कर लेते हैं। तो टोटल ओबीसी ओपन में जो है 43 नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं, 44, ठीक है, जिन्हें यहाँ पर सीट मिली है। नहीं 44 नहीं, और भी थोड़े से ज़्यादा हैं, 48, 49, 50, 51, ठीक है, ये यहाँ पर इंक्रीज होता रह रहा है। ठीक है, तो 69, 70, 75, तो काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं ओबीसी ओपन में भी जिनको सीट मिली है। तो टोटल 86 कैंडिडेट्स को यहाँ पर सीट मिली है ओबीसी ओपन में। ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ से पीडीएफ चली गई। ठीक है, इस पीडीएफ को मैं दोबारा ओपन कर लेता हूँ। तो इसको मैं यहाँ पर दोबारा सर्च करता हूँ ओबीसी ओपन। ठीक है, तो इसको सर्च होने देते हैं। लगभग 74 कैंडिडेट्स को मिला है यहाँ पर। ठीक है, तो सारे सर्चेज होने देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि लास्ट जो कट ऑफ है वो कितनी गई है यहाँ पर, 51। ठीक है, तो थोड़ा सा सर्च करने में टाइम लगा रहा है। हाँ, तो टोटल जो है 86 नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं। अब हम लास्ट कैंडिडेट पे चलते हैं और रैंक देखते हैं कि कितनी रैंक है इनकी। ठीक है, तो मैं आपको सर्च करके इसीलिए दिखा रहा हूँ सो that कि लाइव प्रूफ आप देख पाओ इस चीज़ का कि भाई एक्चुअल में कट ऑफ कितनी गई है। ठीक है, तो 80, 81, 83, 84, 86। ठीक है, तो ये लास्ट कैंडिडेट हैं। और यहाँ पर आप देखोगे, एक सेकेंड, गवर्नमेंट तो सर्च करा ही नहीं मैंने, 86, तभी तो मैं सोचूं कि 86 कैसे कैंडिडेट्स हो जाएंगे। ठीक है, तो थोड़ी सी सर्च में गलती हो गई थी। ठीक है, तो लगभग 37 कैंडिडेट्स हैं जिनको यहाँ पर जो है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुआ है ओबीसी ओपन में। ठीक है, तो अब ये लोड हो रहा है।
ठीक है, तो ये हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो रैंक है, कट ऑफ रैंक कितनी है, 463 है। इनका नाम क्या है, प्रिया सैनी है। और इनकी कैटेगरी आप देखोगे, मतलब जिसमें इनको अलॉट हुआ है कॉलेज, वो है ओबीसी ओपन। और कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है इनको, government nursing college Bajpur allot हुआ है। ठीक है, और इसके बाद हम एक बार जो है ओबीसी वुमेन देख लेते हैं। मुझे लगता है कि शायद या तो ओबीसी वुमेन का आ, हाँ ठीक है, है, है यहाँ पर। ठीक है, तो ओबीसी वुमेन और उसके बाद जो यहाँ पर इसमें गवर्नमेंट कॉलेज। ठीक है, तो अभी ये सर्च हो रहा है यहाँ पर, देखते हैं इसमें कुछ सीट मिली है नहीं मिली है, मतलब गवर्नमेंट की सीट है या नहीं है। ठीक है, हाँ तो गवर्नमेंट की सीट है इसमें, और I don't think कि ज़्यादा सीट्स इसमें होंगे, टोटल दस सीट्स हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो तो रैंक है 416 और आंचल नाथ इनका नाम है। ठीक है, तो इनको जो सीट अलॉट हुई है वो ओबीसी वुमेन कोटा से हुई है, और इनको कौन सा कॉलेज मिला है, वही गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत मिला है। तो ये ओबीसी कैटेगरी की बात हो गई। अब हम बात करेंगे यहाँ पर ईडब्ल्यूएस ओपन की। ठीक है, तो ईडब्ल्यूएस ओपन में देखते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज जो है कितनी रैंक तक अलॉट हुआ है यहाँ पर। तो इस बार ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स भी ज़्यादा हैं, इस वजह से ईडब्ल्यूएस में भी काफ़ी कॉम्पिटिशन है। तो I think 23 candidates को यहाँ पर मिला है। ठीक है, दोबारा से सर्च करना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस ओपन। ठीक है, उसके बाद गवर्नमेंट 22, 23। ठीक है, तो 23 कैंडिडेट्स दिखा रहा है। इसके बाद I don't think कि आ, कुछ सर्च कर रहा है ये। तो 23 आई थिंक कैंडिडेट्स हैं, हाँ 23। तो 23 टोटल कैंडिडेट्स हैं जिनको ईडब्ल्यूएस ओपन में यहाँ पर सीट मिली है। और लास्ट कट ऑफ रैंक कितनी गई है, 498। रुचि जोशी इनका नाम है। ठीक है, रुचि जोशी। और इनको जो कॉलेज मिला है वो कौन सा मिला है, government nursing college Gopeshwar Chamoli. तो ईडब्ल्यूएस में जो है चमोली जो है लास्ट कॉलेज यहाँ पर अलॉट हुआ है, तो इनकी ये लास्ट चॉइस थी, और तो इनको जो है ये वाला कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर एक बार चेक कर लेते हैं कि ईडब्ल्यूएस वुमेन कोटा में कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिला है या नहीं मिला है। I think EWS में वुमेन कोटा शायद नहीं है, बट फिर भी एक बार सर्च कर लेते हैं। ठीक है, तो अभी ये सर्च कर रहा है, मुझे लगता है ईडब्ल्यूएस वुमेन में नहीं है। ठीक है, तो खाली ईडब्ल्यूएस ओपन कोटा ही है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में वुमेन कोटा के कोई भी सीट्स को रिजर्व नहीं रखा गया है, because EWS में ऑलरेडी कम सीट्स हैं इस वजह से। ठीक है, तो अभी भी इसमें जीरो आउट ऑफ जीरो ही दिखा रहा है।
ठीक है, तो ईडब्ल्यूएस वुमेन नहीं है, ईडब्ल्यूएस में सिर्फ ओपन है। अब इसके बाद हम दूसरी कैटेगरी देख लेते हैं, जैसे कि एससी कैटेगरी हो गया, ठीक है। तो एससी कैटेगरी में यहाँ पर ओपन कोटा और उसमें जो है गवर्नमेंट कॉलेज की जो कट ऑफ है वो कितनी गई है यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ठीक है, और उसके बाद टोटल फिफ्टी थ्री दिखा रही है, फिफ्टी थ्री सीट्स। तो I think SC category में जो टोटल फिफ्टी थ्री सीट्स का अलॉटमेंट हुआ है यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज में, और कट ऑफ जो गई है वो यहाँ पर कितनी गई है, तो थर्टीन थर्टी फाइव, तेरह सौ पैंतीस रैंक पर जो है एससी कैटेगरी में यहाँ पर जो है वो कॉलेज अलॉट हुआ है। तो देखो एससी कैटेगरी में इस बार कट ऑफ मतलब काफी ऊपर रैंक तक इसलिए गई है because यहाँ पर एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स कम होंगे इस वजह से। तो तेरह सौ पैंतीस रैंक जिनका नाम पूजा आ रहा है यहाँ पर आप देख सकते हो, और इनको जो कॉलेज अलॉट हुआ है government nursing college Champawat allot हुआ है, ठीक है। अब इसी तरीके से हम जो है एसटी ओपन की बात कर लेते हैं कि एसटी कैटेगरी में ओपन कोटा से कितनी कट ऑफ रैंक गई है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर ये सर्च हो रहा है और ठीक है तीन चार, तो टोटल दस कैंडिडेट्स हैं जिनको एसटी कैटेगरी में ओपन कोटा से सीट यहाँ पर अलॉट हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रैंक कट ऑफ रैंक कितनी गई है छह सौ तेरह, तो छह सौ तेरह रैंक गई है कट ऑफ आपकी एसटी कैटेगरी में ओपन कोटा से, और हिमांशी इनका नाम है, ठीक है। और इनको जो कॉलेज मिला है वो मिला है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज बाजपुर वाला। तो ये हमने यहाँ पर ओवरऑल लगभग सभी कैटेगरीज की बात कर ली है। बाकी अगर इससे अगर कोई अदर कैटेगरी आपकी है, जैसे कि डीपीडब्ल्यू कोटा लगाया था या एफएफ का कोटा लगाया था आपने या ऑर्फन वाला कोटा लगाया था, तो उस केस में आप उसी तरीके से चेक कर सकते हो जिस तरीके से अभी मैंने इस पीडीएफ में चेक करा है। तो I hope आपको एक आइडिया लग गया होगा। तो हमने जो बात करी जनरल कैटेगरी में लगभग थ्री सेवेंटी एट तक कट ऑफ गई है, और ईडब्ल्यूएस में आपने देखा लगभग फोर नाइनटी एट तक गई थी, और जो आपका ओबीसी था उसमें भी लगभग पाँच सौ के आसपास ही गई है, और एसटी कैटेगरी में भी छह सौ तक गई है, और बाकी एससी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा गई है लगभग साढ़े तेरह सौ तक। तो मैं आपको बता दूं कि भाई जनरल कैटेगरी में जो भी कैंडिडेट की रैंक पाँच सौ तक है, क्योंकि थ्री सेवेंटी एट कट off गई है, तो पाँच सौ तक जिसकी भी रैंक है वो जरूर पार्टिसिपेट करे, उसके चांसेस हैं। और इसी तरीके से ईडब्ल्यूएस के केस में जिसकी आठ सौ तक है, लगभग साढ़े सात सौ आठ सौ तक है, वो जरूर पार्टिसिपेट करे। और एक बार मैं ईडब्ल्यूएस की फिर से चेक कर लेता हूँ, I think six ninety eight ही गई है शायद, ठीक है। तो एक बार इसको फिर से चेक कर लेते हैं। और ओबीसी की भी मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। बाकी एसटी कैटेगरी में छह सौ कुछ गई है, तो एसटी कैटेगरी में जिसकी लगभग आठ सौ नौ सौ तक है रैंक, वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है, उसके चांसेस हो सकते हैं सीट मिलने के, ठीक है। तो हजार तक भी अगर एसटी कैटेगरी में और एससी कैटेगरी में तेरह सौ पैंतीस गई है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, एससी कैटेगरी में अगर लाइक आपकी रैंक सत्रह सौ अट्ठारह सौ तक भी है तो भी आप उसमें जो ज़रूर पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर 23, यहाँ पर आप देख सकते हो 498 गई है ईडब्ल्यूएस में। तो ईडब्ल्यूएस में मुझे लगता है कि साढ़े छह सौ, सात सौ तक जो है चांसेस हो सकते हैं सीट मिलने के, ठीक है। और ओबीसी में मैंने आपको बता दिया कि लगभग 700-800 तक अगर आपकी रैंक है, 700 750 तक, तो आप जरूर पार्टिसिपेट करो, आपके चांसेस हो सकते हैं। तो लाइक मैंने आपको एक ओवरऑल आइडिया दे दिया है कि भैया कितनी कट ऑफ जा सकती है, इसके बेसिस पर आप जो है ये डिसाइड कर लो कि आपको किस तरीके से पार्टिसिपेट करना है। बाकी लाइक अगर मेरी पर्सनल हेल्प किसी को भी चाहिए होगी तो वो मेंटरशिप प्रोग्राम में एनरोल कर सकते हैं। ऑलरेडी मैंने उसके बारे में इन्फॉर्मेशन वीडियो के स्टार्टिंग में दे दी थी। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, सो that जब भी मैं बीएससी पैरामेडिकल एएनएम जीएनएम पर वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा सेकंड राउंड की काउंसलिंग का, आपको अपडेट कर दूंगा, सो that कि आप उसमें पार्टिसिपेट कर पाओ। Okay, so thank you and have a nice day.